हेलो फ्रेंड्स, welcome है आपका मेरे चैनल में। तो मैं आज फिर हाजिर हूँ आपके लिए एक न्यू रेसिपी लेकर। तो ये रेसिपी खास बच्चों के लिए है। तो चलिए मैं बताती हूँ आपको इसको कैसे बनाना है। यहाँ आपको लेना है गुड़ और मैंने यहाँ पर लिया है गूंदा हुआ आटा। तो आज की जो रेसिपी है हम गुड़ से बनाएंगे। तो आपको पता होगा जो गुड़ है वो कितना फ़ायदेमंद होता है सभी के लिए, और ये पेट की समस्याओं को भी दूर करता है। तो अगर आप बच्चों को इस तरह से बनाकर खिलाएंगे गुड़ की रेसिपी तो वो कभी खाने से मना नहीं करेंगे। तो आपको क्या करना है, आटे में नमक मिलाकर उसको अच्छे से गूंद लेना है। या तो आप इसको बाद में मिला सकते हैं नमक को, या तो आप पहले ही डालकर उसको गूंद कर रख दें, वही पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ पर मैंने बाद में मिलाया था और फिर मैंने उसके दो पार्ट कर लिए हैं। अब आपको क्या करना है, गुड़ की एक बट्टी लेना है। तो यहाँ पर मेरे पास गुड़ की बट्टी है, तो इसको आपको अच्छे से कद्दूकस कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गुड़ कितने अच्छे से कद्दूकस हो गया है। अब जो डिवाइड पार्ट किए थे हमने आटे की लोई के, तो अब हमें क्या करना है, उनको अच्छे से फैलाकर उसमें गुड़ को भर देना है। यानी कि जो गुड़ हमने कद्दूकस किया था उसको हम अच्छे से फिल कर देंगे पूरी तरह से। जो हमने आटे की लोई ली थी ना, उसके अंदर हम इसको अच्छे से भर देंगे, बिल्कुल मोमोज़ की तरह। तो बस यहाँ पर हमें क्या करना है, इसको अच्छे से बंद कर देना है पूरा, ताकि जो गुड़ है वो पूरी तरह से फैले ना आसपास। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इसको बेल दिया है और गुड़ बिल्कुल भी नहीं निकला है। तो बस इसलिए आपको क्या करना है, गुड़ को अच्छे से कद्दूकस करना है ताकि वो बिल्कुल भी बाहर ना आए। तो अब आपको क्या करना है, तवे पे आपको डालना है घी और उसको आपको इस बेली हुई रोटी को हम इसको अच्छे से सेक देंगे घी से। अगर आपके बच्चे या आपके घर में कोई भी घी खाना पसंद नहीं करता है तो आप क्या करते हैं, कर सकते हैं, आप जो भी ऑयल यूज़ करते हैं आप उससे सेक सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जो रोटी है उसको मैंने अच्छे से घी लगा दिया है। अब हमें क्या करना है, इसको अच्छे से सेक लेना है। तो यहाँ पर मैं आपके तो, तो दोस्तों यहाँ पर बनने वाला है टेस्टी Gud ka paratha, जो कि बच्चों का बहुत ही ज़्यादा फेवरेट होने वाला है। अगर आप उनको इस तरीके से बनाकर देंगे तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से सेका है। और इसको हमें हाई फ्लेम में नहीं सेकना है, हमें इसको लो से मीडियम फ्लेम में सेकना है। अगर आप पराठे को लो से मीडियम फ्लेम में सेकेंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी वो सिक कर तैयार होता है। तो बस आपको इसी तरह से बनाना है और बच्चों के लंच बॉक्स में रख देना है, तो वो इसको खाने से मना तो करेंगे ही नहीं, उनको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा इस तरह का पराठा। और इसमें जो गुड़ का और नमक का जो कॉम्बिनेशन है उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है।
तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलना ताकि मेरे वीडियो के आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और आप ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी को देख सकें। तो बस यहाँ पर मैंने फर्स्ट पराठे को सेक दिया है, अब मैं यहाँ पर सेक रही हूँ सेकंड पराठा। तो ये इतनी सिंपल और इजी रेसिपी है जिसमें आपको बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं होगा आपका, और ये झटपट बनकर तैयार हो जाएगी और जो भी इसको खाएगा वो बहुत ही ज़्यादा पसंद करेगा क्योंकि ये बिल्कुल भी खाने में वियर्ड नहीं लगेगा। आप जब इसको एक बार बनाएंगे और इसको ट्राई करेंगे तो आप इसको एक बार नहीं, आप इसको बार बनाकर ज़रूर खाएंगे और बच्चे तो इसको ज़रूर बार बार मांगेंगे। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए जल्दी से जाइए आप अपनी किचन में और इस रेसिपी को बनाइए। और आप इसको सुबह के नाश्ते में बनाएंगे तो और ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा ये हेल्दी होगा क्योंकि गुड़ है वो हमारे पेट की पाचन क्रिया को बहुत अच्छा करता है। तो।
तो आप इसको सुबह के नाश्ते में ज़रूर शामिल करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में और एक नेक्स्ट और एक न्यू रेसिपी के साथ। जब तक कि आप इस रेसिपी को बनाइए और इन्जॉय कीजिए। चलिए मिलती हूँ मैं आपको अगले वीडियो में।